Hello my dear students, we are live now, welcome to Dream Classes. और आज से हम लोग क्लास ट्वेल्थ Chemistry का सेट सॉल्यूशन करने वाले हैं और ये पहला क्लास सेट सॉल्यूशन का हो चुका है। और सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये जो आपका सेट सॉल्यूशन होने वाला है सभी विषयों का हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने काफ़ी सारे कमेंट करा है कि सर हमें हिंदी के साथ साथ इंग्लिश के भी क्वेश्चन चाहिए, मतलब आपको क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश में भी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं और बहुत बेहतरीन ढंग से, यानी आज की क्लास को हिंदी माध्यम वाले बच्चे भी जुड़ेंगे, साथ ही साथ जो सीबीएसई एंड इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे होते हैं, क्योंकि ये इंग्लिश मीडियम जो आपके बोर्ड बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं इंग्लिश में, उसके लिए भी ये क्वेश्चन है। साथ ही साथ अगर कोई बच्चा सीबीएसई से इस बार बोर्ड का एग्जाम देने वाला है वो भी इस वीडियो को देखेगा। साथ ही साथ ये तो भाई हर एक बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत बेहतरीन क्लास होने वाला है। प्रतिदिन सुबह छः बजे ये क्लास आपका सेट सॉल्यूशन करवाया जाएगा। सुबह सुबह एकदम मॉर्निंग टाइम में एक बेहतरीन क्लास हम आपके लिए लेकर आए हैं। और बिल्कुल भी प्रतिदिन सुबह अब जग जाइए, क्योंकि आपका एग्जाम का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और ऐसे टाइम में सुबह जगना एक बहुत बड़ी बहुत बेहतरीन हैबिट होती है, सभी बच्चों में माना गया है। तो ये जो सेट सॉल्यूशन हम करवाएँगे ये प्रतिदिन सुबह छः बजे आपका होगा और आपको इसके लिए जगना पड़ेगा, ठीक है। एक बेहतरीन क्लास। और चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन आपको हिंदी के साथ साथ इंग्लिश में भी क्वेश्चंस आपको दिखेंगे और आपका काम है इसका सही आंसर देना, बाकी हम आपके सामने रखने वाले। हाँ, ये बोर्ड मॉडल Objective MCQs question है, मतलब बोर्ड में इसकी बहुत डिमांड होने वाली है और उम्मीद है कि सभी क्वेश्चन यही सेट सॉल्यूशन से करवाए जाएँगे। पहला सवाल, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ए तथा बी तत्वों से बना एक यौगिक की संरचना क्रिस्टलीकृत होता है। ए तथा बी तत्वों से बना एक यौगिक का जो संरचना होता है वो क्रिस्टलीकृत होता है, जिसमें एक घन के कोनों पर तथा वाई के परमाणु फलक केंद्रों पर अवस्थित है। दोनों कहाँ रहेगा जी? ए जो रहेगा वो घन के कोनों पर तथा बाई जो रहेगा वो फलक, परमाणु फलक केंद्रों पर अवस्थित है। तो इस यौगिक का सूत्र बताएँगे जी, ठीक है। यहाँ पर बाई के जगह जो होना चाहिए ना वो बी होना चाहिए। चलिए बताइएगा जी, ए जो होना चाहिए घन के कोनों पर, और ये जो आपको बाई दिख रहा है ना, ये बाई ना होकर यहाँ पर क्या होना चाहिए, बी जो होता है वो बी जो कोनों पर तथा बी के परमाणु फलक केंद्रों पर अवस्थित है। तो इस यौगिक का सूत्र बताइए क्या होगा राइट आंसर, फटाफट बताइए जल्दी। बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुट गए हैं और जैसा कि मैं देख पा रहा हूं कि नीचे काफ़ी सारे कमेंट्स आना स्टार्ट हो गया भाई, और हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी, में भी है, यानी इंग्लिश मीडियम के बच्चे और सीबीएसई के बच्चे हमारे से जुड़ेंगे। राइट आंसर जो होगा वो पहला होगा, this is the right answer of this question. और बहुत देखिए ये Chemistry का पहला सेट सॉल्यूशन है और बहुत बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर लाया जाएगा। तो I hope कि आपका पहला आंसर सही हो गया होगा। बहुत सारे बच्चों ने इसका सही सही आंसर दिया, कुछ कुछ गलत है पर कोई बात नहीं। राइट आंसर आपका A is the right answer of this question. दूसरा सवाल, दूसरा सवाल जो आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर आ चुका है कि किसका क्वथनांक, किसका क्वथनांक एक वायुमंडलीय दाब पर सबसे अधिक होता है? 0.1 M N A C L, 0.1 M B A C L two, 0.1 M, अ, अ, जो आपका होता है sucrose and 0.1 M glucose. What is the right answer of this question? बच्चे हमारे साथ धीरे-धीरे जो ऑडियंस की क्राउड है वो धीरे-धीरे बढ़ती हुई और काफी अच्छा फील हो रहा है। चलो जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर करते रहेंगे सभी बच्चे, फटाफट लाइक एंड शेयर करते रहेंगे। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, एक बात और, अगर आपने अभी तक संजीवनी बैच ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाके लिंक पर क्लिक करिए और संजीवनी बैच ज्वाइन करिए, क्योंकि वो लास्ट थर्टी डेज के लिए ही बनाया गया, मतलब आखिरी एग्जाम के आखिरी टाइम में, जैसा कि आपको पता है कि काउंटडाउन शुरू हो गया है, तो इन आखिरी दिनों में आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं तो आपका सिर्फ एक ही सहारा होना चाहिए, वो होगा संजीवनी बैच। दूसरा सवाल, किसका क्वथनांक एक वायुमंडलीय दाब पर सबसे अधिक होता है? तो दो का राइट आंसर होगा भाई 0.1 M B S C L two. और याद रखिएगा संजीवनी बैच में पूरे छह विषयों की तैयारी, छह विषयों का कंप्लीट गेसिंग नोट्स दिया जा रहा है, जो आखिरी समय में बहुत काम आएगा। सारे क्वेश्चन संजीवनी से ही पूछे जा सकते हैं, ऐसा हमारी टीम का मानना है। बताइए what is the right answer of this question? Question number तीसरा कि फैराडे के विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम जो है वो किससे संबंधित है? एक most highlighted VVI question. Faraday का विद्युत विच्छेदन का जो दूसरा नियम है वो किससे रिलेटेड है? Top most VVI MCQs, MCQs special class Hindi and English दोनों लैंग्वेज में। जैसा कि बच्चे स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं कि सर एक होगा धनायन के वेग से, एक है ऋणायन की परमाणु संख्या से, धनायन के परमाणु संख्या से, और चौथा है विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से। तीसरा सवाल, what is the right answer of this question? Right answer जो होगा बच्चा पार्टी वो आपका डी होगा, घ होगा, या आप इसको डी भी कह सकते हैं, विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से। सवाल है Faraday second law is of electrolysis is related. चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर है, एंड then right answer आपका क्या हो गया? D is the right answer of this question. चौथा सवाल, चौथा सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर के हीलियम का मुख्य स्रोत बताइए भाई। हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है? रेडियम, मोनाजाइट, हवा या जल? चार का राइट आंसर क्या होगा फटाफट बताइए। हीलियम का मुख्य स्रोत, एक बेहतरीन सवाल। और हाँ, संजीवनी में पूरे चार विषयों का कंप्लीट गेसिंग नोट्स दिया जा रहा है, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का भी लिंक है और संजीवनी बैच का भी लिंक है। पहले ऐप को इंस्टॉल करिए, फिर संजीवनी, संजीवनी बैच का जो लिंक है उसके ऊपर क्लिक करिए, तभी आप उसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। खुद से डायरेक्टली नीचे बाय नाउ करिए, छः महीने की वैलिडिटी रहती है, हालांकि आपको तो पढ़ना है कुछ ही दिन है, पर वैलिडिटी छः महीने की है। वहां से आप हर एक पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। कब? जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे उसके बाद, ऐसे नहीं डाउनलोड कर सकते हैं। हीलियम का मुख्य स्रोत, बहुत बेहतरीन सवाल भाई, monazite is the right answer of this question. Helium का मुख्य स्रोत मोनाजाइट। चलिए नीचे आपको हेल्पलाइन नंबर भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा जी, six two double zero seven three three eight five eight. कुछ भी दिक्कत हो कॉल व्हाट्सअप कर सकते हैं। एन आई सी ओ फोर में निकल की ऑक्सीकरण संख्या क्या है? चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर। पांचवा सवाल, काउंटडाउन शुरू हो गया, जल्दी जल्दी से आंसर दीजिए। एन आई सी ओ फोर में निकल की ऑक्सीकरण संख्या, बहुत सारे बच्चे Dream Classes के साथ जुड़े हुए हैं। एन आई सी ओ फोर में निकल की ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी? पांचवा सवाल सर, एन आई सी ओ फोर में निकल की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी, पांच का राइट आंसर सी। बहुत बढ़िया, चलो आगे बढ़े, ठीक है। What is oxidization, oxidization number of nickel is N nickel in N I C O four, बताइए। तो राइट आंसर क्या हो गया? ग यानी C is the right answer of this question. छठा सवाल, छठा सवाल, निम्नलिखित में से कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है? बताइए। Which of the following does not form hydrogen bonding? N H three, H two O, H F and H C L, hydrochloric अम्ल। चार विकल्प आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर, और राइट आंसर क्या होगा भाई? कौन हाइड्रोजन बंधन नहीं बनाता है? एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। This is the right answer of this question. Which of the following does not form hydrogen bonding? D is the right answer of this question. बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चे, मजा आ रहा है? चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड को सब्सक्राइब करके ब्लैक कर दो जल्दी से। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है जी, हमारे साथ टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा आप सभी लोग। फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिए कोई फीस नहीं लग रहा है। वैसे ऐप को इंस्टॉल करिएगा तब भी कोई फीस नहीं लगेगा। टेलीग्राम पे जुड़िए, ऐप को इंस्टॉल करिए, कोई फीस कहीं कोई चार्ज नहीं है। सातवां सवाल, एल्केन, एल्कन ये होना चाहिए, ठीक है, एल्केन होना चाहिए, सही से लिखा हुआ नहीं है, नीचे देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। The general formula of alkane is, बताइए एल्केन का सामान्य सूत्र C N H two N, C N H two N minus two, C N H two N plus two, none of these. सातवां सवाल हाईलाइटेड क्वेश्चन है जी, एल्केन का सामान्य सूत्र, the general formula of alkane is, चलो बच्चा party, the general formula of alkane is C N H two N is the right answer of this question. C N H two N is the right answer of this question. बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो आठवें सवाल की ओर रुख करते हैं। आठवां सवाल, ये पैनल पे एचडी नहीं आता, इसीलिए मैंने स्क्रीन बोर्ड पे ही आपको डायरेक्टली स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्क्रीन से ही काम चला रहे हैं आज। इनमें से किसमें आइसोप्रीन इकाई है? सभी बच्चे एक बार हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, लाइव चैट में नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में हम आपके कमेंट को देखना चाहते हैं कि आप हमारे Dream Classes से कितना संतुष्ट है। एक प्रतिशत से लेकर सौ प्रतिशत तक वोटिंग करेंगे, ठीक है। और दूसरा कि संजीवनी बैच से आप कितना खुश है, पहला लिखिएगा आपसे खुश हैं, डैश देकर परसेंटेज लिखना है। दूसरा संजीवनी बैच जो बच्चा संजीवनी लिया है बताएंगे, क्योंकि इससे क्या होगा ना कि आपके नए नए जो बच्चे हैं फ्रेशर, उनको भी पता चलेगा कि भाई ये, ये संजीवनी बैच कितना, आ, आ, जो है कितना जो है फ़ायदेमंद साबित होगा। तो ये बच्चों के कमेंट, पुराने बच्चों के कमेंट बहुत काम आते हैं जी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना देकर, ये सॉरी लाइव चैट में ना लिखकर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। बताइए सवाल है इनमें से किसका आइसोप्रोपीन इकाई है, इनमें से सॉरी माफी चाहते हैं, इनमें से किसमें आइसोप्रोपीन इकाई है? Isopropane monomer is present in which of the following. चार विकल्प, आठवां सवाल। चलो भाई राइट आंसर जो होगा वो प्राकृतिक रबड़ होगा, इसी में आइसोप्रोपीन, आइसोप्रोपीन इकाई है। आठ का right answer A is the right answer of this question, प्राकृतिक रबड़। नौ number question, question number nine, what is the right answer of this question. चारों विकल्प आपको दिख रहा होगा। कैल्शियम फॉर्मेट का स्रवण करने पर क्या प्राप्त होगा, ठीक है बताइएगा जी। कैल्शियम फॉर्मेट का श्रवण करने से क्या प्राप्त होगा, क्वेश्चन नंबर नाइन। और बच्चे बिल्कुल आंसर दे रहे हैं sir H C H O is the right answer of this question, B होगा जी, ठीक है क्या होगा, बी होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन करिएगा, वरना खुद से सर्च करिए टेलीग्राम पे Dream Classes, आपको हमारी वीडियो, हमारा चैनल मिल जाएगा टेलीग्राम का, मुफ्त में Join करिए क्योंकि वहां पे क्विज करवाया जा रहा है जी, फ्री ऑफ कॉस्ट। किस प्रतिक्रिया के सॉरी किस प्रतिक्रिया के लिए दर स्थिरांक की इकाई मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड है? माफी चाहते हैं यहाँ पे लैंग्वेज थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, हमें बोलना चाहिए कि किसी प्रतिक्रिया के लिए दर स्थिरांक की इकाई जो है वो मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड है, तो प्रतिक्रिया की कोटि क्या होगी, बताएंगे राइट आंसर क्या होगा जी। किसी प्रतिक्रिया के लिए दर स्थिरांक की इकाई मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड है, तो प्रतिक्रिया की कोटि जीरो वन टू थ्री बताइए। Mole litre inverse and second inverse, what is the right answer of this question, question number दस। और राइट आंसर जो होना चाहिए भाई ऐसे में प्रतिक्रिया की कोटि शून्य होगी, यानी ए आपका राइट आंसर हो गया दस का। आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें सवाल की ओर, एक बेहतरीन सवाल, ग्यारहवां सवाल एक बेहतरीन सवाल। सवाल कर रहा है कि सेल प्रतिक्रिया स्वतः होती है, बताइएगा। सेल प्रतिक्रिया, सेल प्रतिक्रिया जो है वो स्वतः, स्वतः मतलब अपने आप होगी। चार विकल्प, सेल प्रतिक्रिया स्वतः होती है, ग्यारहवां सवाल, राइट आंसर क्या होगा जी?
A B C D, shell प्रतिक्रिया स्वतः होती है। चलिए राइट आंसर बी होगा, बहुत बढ़िया। जो बच्चा नहीं जान रहा है वो कॉपी में नोट करते चलेगा। सेल प्रतिक्रिया स्वतः मतलब अपने आप होगा। ग्यारह का राइट आंसर बी हो गया जी। बहुत बेहतरीन हाईलाइटेड क्वेश्चन आ चुका है। बारह नंबर क्वेश्चन, कोहरा कौन से कोलाइड सिस्टम का उदाहरण है? गैस का द्रव में, द्रव का गैस में, ठोस का द्रव में, द्रव का द्रव में। फॉग इज द कोलाइडियल, ठीक है, colloidal system of, fog is the colloidal system of, बताएँगे किसका होगा जी? Gas in liquid, liquid in gas, solid in liquid and liquid in liquid. बताएँगे चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर। बारहवां सवाल और बच्चा बाड़ी राइट आंसर होगा द्रव का गैस में मिश्रण है जी, ठीक है। चलिए एक बेहतरीन सवाल, बारह का राइट आंसर बी हो चुका है। बारह का राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। जो बच्चा इंग्लिश मीडियम वाला है वो भी कॉपी में नोट करेगा जी, बहुत काम आएगा। चलिए इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय है? नीचे आपके ऑप्शंस होंगे, आई थिंक ये आपको पूरा स्क्रीन ढक लेगा। याद रखिएगा क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय है? इनमें से कौन प्रतिचुंबकीय है? C O two, N, N I two, sorry C O के ऊपर जो है घात कितना होगा? प्लस टू, ऐसे करके चार विकल्प, ठीक है, आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर आ चुका है। बताएँगे राइट आंसर क्या होगा जी। चलिए कौन प्रतिचुंबकीय है, तो चौदह नंबर क्वेश्चन का हम राइट आंसर बता दें तो चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो पहला हो जाएगा जी, चौदह सॉरी तेरह का पहला हो जाएगा। नहीं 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 नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, क्या था जी, एक सेकंड, क्वेश्चन क्या था? हाँ, कौन प्रतिचुंबकीय, ओहो माफी चाहते हैं, गलत हो गया ये क्वेश्चन। तेरह का D is the right answer, Z N two plus is the right answer of this question. कोई बात नहीं, Z N two plus is the right answer of this question. चौदह नंबर क्वेश्चन, एक बेहतरीन सवाल, भूरे बलय, थोड़ा सा मैं जूम कर लूं इसको, हाँ, भूरे बलय संकुल जो आपका समीकरण दिया हुआ है, इस समीकरण में आपको बताना है एफ ई का ऑक्सीडाइजेशन, जो ऑक्सीकरण अवस्था है, ठीक है, बताइएगा क्या आंसर होगा। भूरे बलय संकुल में एफ ई, एफ ई मतलब लोहा होता है, आयरन, एफ ई का ऑक्सीकरण अवस्था बताएँगे। भूरे बलय संकुल में एफ ई का ऑक्सीकरण अवस्था बताएँगे। चार विकल्प आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर आ चुका है और बच्चे, मैं देख पा रहा हूं कि बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं और राइट आंसर क्या होगा जी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, plus one is the right answer of this question. चौदह का प्लस वन होगा जी आंसर। आइए पंद्रहवें सवाल की ओर कि अमोनिया को शुष्क किया जाता है किस प्रक्रिया के द्वारा? निर्जलीकरण करके सी ए सी एल टू से, सी ए ओ से, या सांद्र H two S O four से, या P O P four O ten से? बताएँगे। अमोनिया को शुष्क किया जाता है किसके, किस क्रिया के द्वारा अमोनिया को शुष्क करेंगे? पंद्रहवा सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर आ चुका है और देखो बच्चा पार्टी, अमोनिया को शुष्क करने में किया जाता है किसके द्वारा? सांद्र H two S O four के द्वारा। चलिए नोट करिएगा, अमोनिया को शुष्क करेंगे सांद्र H two S O four के द्वारा। एंड आइए सोलहवें सवाल की ओर। विटामिन सी है, मुझे लग रहा है सबसे आसान क्वेश्चन आज का यही है जी। विटामिन सी है, हाँ, विटामिन ए रतौंधी, बी बेरी बेरी, सी, अ, जो स्कर्वी होता है, इसको हम बोलेंगे एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड हो गया जी। Vitamin C is ascorbic acid, C, sorry B is the right answer of this question. सोलह का राइट आंसर बी हो गया, vitamin C is the ascorbic acid. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर कि एक डिग्री, दो डिग्री तथा तीन डिग्री अल्कोहल के बीच अंतर दिखाया जाता है किस प्रोसेस के द्वारा? एक डिग्री, दो डिग्री तथा तीन डिग्री अल्कोहल के बीच अंतर दिखाया जाता है किस प्रक्रिया के द्वारा, किस विधि के द्वारा, बताइएगा जी। देखो जी, एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री एल्कोहल के बीच अंतर जो है वो ऑक्सीकरण विधि द्वारा भी दिखा सकते हैं। ये जो आपका दूसरा जो आपका है लुकॉश विधि के द्वारा भी दिखा सकते हैं या विक्टर मेयर परीक्षण के द्वारा। इसलिए हम ए बी सी तीनों होगा, इसलिए हम राइट आंसर टी डी को टिक मारेंगे। ठीक है, कॉपी में नोट करिएगा कि सत्रह का राइट आंसर डी होगा। चलो आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अठारहवां सवाल, थोड़ा सा जूम आउट कम करते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा, चलो दिख रहा होगा मेरे हिसाब से। अठारहवां सवाल, चार विकल्प, अठारह नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सबसे अधिक क्षारीय है? एन एच थ्री पहला हो गया, C S three N H two दूसरा होगा, C S three two into N H और ये आपका ए बी सी डी। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर है, आपको बताना है कौन सबसे अधिक क्षारीय है, बताइएगा। ए बी सी डी। अठारह का राइट आंसर क्या होगा? तो अठारह का राइट आंसर होगा सी। नोट करिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, पूछता है, पूछता है ऐसे प्रश्न। और जल्दी से वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए, अभी भी संजीवनी में जुड़ने का मौका पाइए जी। आखिरी समय के लिए ये बैच बनाया गया, ऐसा मत सोचना कि सर अब तो कुछ ही दिन बचे, क्या फायदा जुड़ के, अभी तो मेन फायदा अभी करेगा। याद रखिएगा, संजीवनी में जुड़ने का जो अभी में जो फायदा है ना, वो बाद में नहीं था। उन्नीसवां सवाल आ चुका है आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर, करा है सोडियम सल्फेट का जलीय घोल में अक्रिय एल एल्कोट्रॉड का उपयोग कर विद्युत विच्छेदन किया जाता है तो कैथोड एवं एनोड पर क्या प्राप्त होता है?
उन्नीस नंबर सवाल पूछता है बोर्ड आपसे, आंसर दीजिए। सोडियम सल्फेट का जलीय घोल में अक्रिय इलेक्ट्रोड का उपयोग कर विद्युत विच्छेदन किया जाता है तो कैथोड एवं एनोड पर क्या प्राप्त होगा? उन्नीस नंबर क्वेश्चन, राइट आंसर जो होता है भाई, राइट आंसर होगा पहला एच टू और ओ टू प्राप्त करेंगे। उन्नीस का ए, बहुत बढ़िया, उन्नीस का ए होगा एच टू और O two is the right answer of this question. बढ़े आगे, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एक बेहतरीन सवाल। क्वेश्चन नंबर बीस, एक बेहतरीन सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर कि किसी प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल अभिकारक के आरंभिक सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती होती है तो प्रतिक्रिया की कोटि बताएँगे जी। प्रतिक्रिया की कोटि क्या होगी? क्वेश्चन नंबर एक, अ, बीस, ठीक है, उन्नीस हो चुका था ना, हाँ हाँ हाँ, एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड, कुछ मिस्टेक तो नहीं हुआ। अठारह का सी, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन हमने क्या बताया था? हाँ उन्नीस का ए, ठीक है ठीक है, कोई नहीं, मुझे लगा कि कुछ माइनर सा मिस्टेक है, कोई बात नहीं। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। पूछता है इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किसी प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल अभिकारक के आरंभ के सांद्रण के व्युत्क्रमानुपाती हो तो प्रतिक्रिया की जो कोटि होगी, भाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो सी होगा कि सर प्रतिक्रिया की कोटि जो है ना वो सी आपका राइट आंसर ग होगा जी, ठीक है। बीस क्वेश्चन हो गया, इक्कीसवें सवाल की ओर चलेंगे। और जितने भी क्वेश्चन हमने आपके लिए आज आपके स्क्रीन के ऊपर रखा है ये सभी के सभी बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है और उम्मीद है किस तरह के क्वेश्चंस बहुत सारे DREAM CLASSES के थ्रू आपको देखने को मिलेगा। बताइए कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तन करेगा? कौन ऐसा एंजाइम है जो ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तन करता है? इक्कीसवां सवाल, कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तन करता है? इक्कीस नंबर क्वेश्चन। तो राइट आंसर होगा कि सर ये जो एंजाइम जो ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तन करता है ये जाइमेज कहलाता है, यानी इक्कीस का राइट आंसर सी हो गया। इक्कीस का राइट आंसर क्या हो गया? सी हो गया। कौन एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तन करता है? ये काम भाई जाइमेज का है, यानी इक्कीस का सी आपका राइट आंसर हो गया। बाईसवां सवाल, एक बेहतरीन क्वेश्चन पूछता है आपसे इस तरह के क्वेश्चन कि बेंजीन में एन एच टू समूह है, बताइएगा बेंजीन में एन एच टू समूह है किस रूप में ये होगा जी? बेंजीन में एन एच टू, ये माइनस आगे लगा हुआ है, एन एच टू समूह है, बताइएगा जी। क्वेश्चन नंबर बाईस और राइट आंसर जो होगा वो सी होगा जी, ऑर्थो एवं para directing, this is the right answer of this question. बाईस का सी। तेईस नंबर क्वेश्चन, ये भाई बिना सॉल्विंग किए सब तो किया नहीं जा सकता, पर कोई बात नहीं, एल्कोहल में, ठीक है, एस्टरीफिकेशन का क्रम बताइएगा। बहुत बेहतरीन, हालाँकि ये सब क्वेश्चंस काफ़ी बोर्ड मॉडल क्वेश्चन माना गया है, इसको थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा हमें। हाँ ये दिख रहा है आपको? हाँ इतना ही रखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन है थोड़ा सा अच्छा बढ़िया वाला। तेईस नंबर क्वेश्चन डायरेक्टली टिक लगाते हैं कि भाई इसका जो क्रम होगा वो ऐसे होगा, and one degree is greater than two degree and two degree is greater than three degree, this is the right answer. ठीक है, ये इसका क्रम है आपका। चौबीस नंबर क्वेश्चन एक बेहतरीन हाईलाइटेड मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन पूछता है, ऐसे क्वेश्चन आपके बोर्ड के पेपर में काफी बार देखने को मिलेगा कि सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन कितने लीटर के बराबर होगा। और हाईलाइटेड और वीवीआई क्वेश्चन है इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सबको पता रहता है सर बाईस दशमलव चार लीटर के बराबर इस तरह के कंडीशन की सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन बाईस दशमलव चार लीटर होता है। और पच्चीस नंबर क्वेश्चन, पच्चीस नंबर क्वेश्चन की कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है, पच्चीसवां सवाल बताइएगा। इस वीडियो को बिल्कुल शुरू से देखो जी, काम देगा बहुत ज्यादा। तो कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? तो भाई ताप द्वारा प्रभावित नहीं होने वाले जो कारक है वो मोललता होता है जी। पच्चीस का भी ताप द्वारा प्रभावित नहीं होगा, मोललता। ठीक है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन कि आयरन के निष्कर्षण में उत्पन्न धातुमल बताइए। आयरन के निष्कर्षण में उत्पन्न धातुमल क्या होगा? ये छब्बीस नंबर क्वेश्चन बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ये हाईलाइटेड है और सीधे सीधे डी को टिक लगाएँगे कि C A S I O three is the right answer of this question. Iron के निष्कर्षण में उत्पन्न धातुमल C A S I O three. और सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कि लैंथेनाइड संकुलन या संकुचन का अर्थ होता है, इसका इंग्लिश नीचे है अगले पेज में, कोई बात नहीं। लैंथेनाइड संकुचन का अर्थ होता है घनत्व में कमी, द्रव्यमान में कमी, आयनिक त्रिज्या में कमी या सक्रियता में कमी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन सीधे सीधे टिक लगाते हैं sir, C is the right answer, आयनिक त्रिज्या में कमी। आई होप कि ये बहुत स्पेशल क्लास रहा होगा सभी बच्चों के लिए। ये क्वेश्चन था जी, राइट आंसर क्या हमने मारा है, सी को टिक लगा दिए हम ऑलरेडी इस चीज को, सॉरी। ठीक है, और आखिरी क्वेश्चन आज का, उसके बाद बच्चे वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे और संजीवनी बैच ज्वाइन करेंगे, क्योंकि ये संजीवनी बैच आखिरी आखिरी बीस पच्चीस दिन एक महीने के लिए बनाया गया है। ईथर की उपस्थिति में एल्काइड हेलो हैलाइड तथा सोडियम धातु के बीच प्रतिक्रिया क्या कहलाती है? एक बेहतरीन मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन की ईथर की उपस्थिति में एल्काइड हैलाइड तथा सोडियम धातु के बीच की प्रतिक्रिया जो है वो ब्रुज प्रतिक्रिया कहलाएगी। और ये मोस्ट वीवीआई स्पेशल क्लास था सभी बच्चों के लिए। बाद में इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए, हमारा हेल्पलाइन नंबर है 6200733858 पे आप संपर्क करिए। संजीवनी बैच खुद से बाई नाउ करिए, कोशिश करिए, अगर खुद से नहीं हो पाता है तो अपने दोस्तों से भी करवा सकते हैं। आप अपने फ़ोन में किसी भी फ्रेंड का फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम डाल के करवा सकते हैं। नहीं तो फिर आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे करिए, हमारी टीम यहाँ से ज्वाइन करेगी। जो भी उसका सब्सक्रिप्शन चार्ज है अभी उसके ऊपर 60% डिस्काउंट है एंड उसका बेनिफिट उठाइए। Okay, bye bye, take care and best of luck.